प्यारे बच्चों, एनटीए की आंसर की आ नहीं रही है, आप लोग भी वेट कर रहे हैं, हम भी वेट कर रहे हैं। इस बीच में लगा कि आपको एक रैंक का प्रेडिक्शन दिया जाए। आपके फ़ोन मैसेज थे कि सर आपका प्रेडिक्शन क्या है। तो प्यारे बच्चों, हमारा जो भी अनुभव है इतने साल का, बच्चों से बात की, 2019, 2020, 2021 तीनों पेपर को कंपेयर किया और 2019 का पेपर जैसा था वैसे ही कमोबेश पेपर 2021 का भी था। 2019 से थोड़ा सा इजी मान सकते हैं, लेकिन 2020 के कंपेरिजन में पेपर के ट्रेंड में बहुत ज़्यादा डिफरेंस था। क्या क्या फैक्टर्स थे जो आपके रैंक को अफेक्ट करेंगे? अगर हम लोग इन फैक्टर्स की तरफ देखें तो देखिए, ये आपका क्वेश्चन पेपर था, क्या क्या बातें थी इस बार। और आज केवल जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस की बात करेंगे। ये जनरल में जो भी है, एक नंबर का डिफरेंस, एक या दो नंबर का डिफरेंस ओबीसी में होगा और इन दोनों के बीच में ईडब्ल्यूएस होगा। एससी एसटी कैटेगरी के लिए हम आपको बाद में वीडियो बना देंगे। तो देखते हैं बच्चों क्या क्या चेंज था। पहला चेंज तो ये था कि पेपर का फॉर्मेट चेंज था। दूसरा बेटा बायो का पेपर बॉटनी जूलॉजी दो पार्ट में डिवाइडेड था। आप कहेंगे इसका क्या फर्क होगा, तो बच्चों पहले जूलॉजी वाले पोर्शन से ज्यादा थोड़े सवाल आ जाते थे, लेकिन इस बार ये दोनों इक्वल वेटेज हो गया। नंबर ऑफ क्वेश्चंस इंक्रीज कर गए 180 टू 200। इसका मतलब कट ऑफ को ये लो करेंगे, ये फैक्टर भी कट ऑफ को लो करेगा। केमिस्ट्री का पेपर हम मान लेते हैं कि कोई फर्क नहीं पड़ेगा केमिस्ट्री के पेपर से, लेकिन जो मेजर फैक्टर है इस बार बच्चों, जो मेरिट को लो करने जा रहा है, जो कट ऑफ को लो करने जा रहा है, फिजिक्स का पेपर लेंदी और कैलकुलेटिव था और बहुत सारे न्यूमेरिकल ऐसे थे जिसमें 2 से 3 फार्मूले लग रहे थे। और करीब करीब सभी बच्चों ने ये कहा कि सर पेपर इतना लेंदी था कि हम लोग पूरा पेपर नहीं कर पाए। केमिस्ट्री इजी टू मॉडरेट था और फिजिक्स का पेपर जैसा है मॉडरेट टू लेंदी। तो फिजिक्स का पेपर निश्चित रूप से कट ऑफ को लो करेगा। एक और बहुत इंपॉर्टेंट हिडन फैक्टर है कि हर स्टेट में मेडिकल कॉलेज की सीट बढ़ी है, तो क्या होगा, ज्यादा नंबर, ज्यादा बच्चों को कॉलेज मिलेगा, तो इसका मतलब ये हुआ कि इससे भी कट ऑफ लो जाएगा। तो कट ऑफ के लो जाने के दो बड़े इंपॉर्टेंट रीजन है।
बल्कि हम तीन बोल दें। Number 1 paper format, number 2 ज्यादा question, number 3 physics lengthy and number 4 college की सीट बढ़ गई। ये सारे फैक्टर मेरिट को लो करेंगे और कट ऑफ को लो करेंगे, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन कट ऑफ कितना लो होगा एक इंपॉर्टेंट बात है। तो कम से कम मुझे लगता है कि 2 क्वेश्चन का फर्क तो पड़ेगा। 2 क्वेश्चन का मतलब होता 8 या 10 नंबर। तो एक मोटी बात यह है कि जिन बच्चों के जनरल में 600 के आसपास नंबर आ रहे वो बिल्कुल परेशान ना हो। वो बच्चे भी फोन करें सर क्या होगा, उनको जरूर कॉलेज मिलेगा। मेरा प्रेडिक्शन है 590 के ऊपर कॉलेज मिलना चाहिए। हो सकता है 1-2 नंबर और भी नीचे जाए। ये बच्चों प्रेडिक्शन है, प्रेडिक्शन है, प्रेडिक्शन है, ये रियलिटी नहीं है। इसलिए न तो इससे दुखी होइएगा और न तो इससे खुश होइएगा। अभी तो आपकी एनटीए की आंसर की भी नहीं आई है, आपके नंबर का भी अभी प्रेडिक्शन है जो भी आपने मिलाया है आंसर की से। हो सकता है जो आंसर की हम लोगों ने आज सबने दी है उसमें भी 1-2 क्वेश्चन चेंज हो, हो सकता है आपने जो निशान लगाया उसमें भी कुछ चेंज हो। तो रियल नंबर आपको तभी पता चलेगा जब आपके मोबाइल में आंसर की आपकी आंसर सीट आ जाए और चैलेंज होने के बाद, क्योंकि जिस क्वेश्चन में डिस्प्यूट होता है वो चैलेंज भी होता है, तो चैलेंज होने के बाद जो रिवाइज आंसर की एनटीए की आए उससे जब मिलाएंगे तब आपको एक्चुअल नंबर पता चलेगा। तो 5 से 10 नंबर का वेरिएशन आपके कैलकुलेशन में भी होगा और 5 से 10 नंबर का ही वेरिएशन हमारे प्रेडिक्शन में भी होगा, इससे ज्यादा वेरिएशन नहीं होगा। तो प्यारे बच्चों ये प्रेडिक्शन है, फिर से बता रहे हैं, ये रियलिटी नहीं है, इसलिए इसको देखकर न तो दुखी होइए न तो बहुत ज्यादा खुश हो जाइए। अब अगर हम लोग बिल्कुल टॉप के रैंक की बात करें तो 2019 का पेपर थोड़ा सा मॉडरेट से डिफिकल्ट था, तो हाईएस्ट नंबर थे 701। 2020 का पेपर इजी था तो हाईएस्ट आ गया 720 और 2021 में जो पता चल रहा है वो है हाईएस्ट 714। तो टॉपर के ही 6 नंबर कम हो गए। अब अगर हम लोग 720 और 701, 720 और 701, इसके बीच में 714, और हमने पहले वीडियो में बताया था कि जो रैंक और मेरिट जाएगी ये 2020, 2019 और 2020 के बीच में जाएगी। जैसा कि टॉपर को भी आप देख रहे हैं, 2019 में 701, 2020 में 720 और 2021 में 714, तो 714, 701 और 720 के बीच में है, करीब 6 नंबर का डिफरेंस है। और मेरा भी यही प्रेडिक्शन है कि 100% मेरिट लो जाएगी। मैंने पहले बताया था जब आप सब पेपर दे के आ गए थे और दुखी हो गए थे कि सर क्या होगा, तो मैंने तुरंत वीडियो डाला था, उसको आप लोगों ने बहुत अच्छे नंबर में देखा कि कट ऑफ हर हाल में लो जाएगा। अब हम आपको बता रहे हैं कट ऑफ को लो करने का रीजन, नंबर ऑफ सीट का बढ़ना और फिजिक्स का पेपर लेंदी होना, पेपर का फॉर्मेट चेंज होना। अब बच्चों हमने जो प्रेडिक्शन किया है इसको आप थोड़ा सा देख लीजिए, इसमें थोड़ा सा वेरिएशन हो सकता है। मेरे हिसाब से ऐसे बच्चे जिनके नंबर 693 या 693 के ऊपर आएंगे, इनका नंबर हो सकता है 100। ऐसे बच्चे जिनके नंबर 684 से 693 के बीच में आ रहे हैं, इनका नंबर हो सकता है 250, मतलब रैंक हो सकती है 101 से 250। ऐसे बच्चे जो 674 683 के रेंज में है, इनकी रैंक हो सकती है 251 टू 700। ऐसे बच्चे जिनके नंबर 664 टू 673 आ रहे हैं, इनकी रैंक हो सकती है 701 टू 1500। ऐसे बच्चे जिनका नंबर 654 टू 663 आ रहा है, ये हो सकते हैं 1500 से 2350 रैंक तक। 644 टू 653, 2351 से 3500, 634 टू 643, 3501 से 5000, 624 से 633, 5001 से 7000, 614 से 623, 7001 से 10000, 609 से 614, 10001 से 11999, 604 से 608, 12000 से 13500, 601 से 603, 13500 से 1500, 15000 और इस तरह से 598 टू 600, 15001 से 16999 और 590 से 597, 17000 से 20000। पिछली बार करीब करीब यूपी में 17,000 रैंक तक मिल गया था मॉपअप राउंड या बाद की काउंसलिंग में। हो सकता है ये 18,000 19,000 तक मिल जाए, क्योंकि कॉलेज की सीटें बढ़ी हैं। तो बच्चों मोटी मोटी बात है, cut off will be 100% low, gap होगा 10 से 12 नंबर का, 600 पे कॉलेज जरूर मिलेगा, हो सकता है 590 तक कॉलेज गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज का मिल जाए। ये हमने ऑल इंडिया रैंक प्रेडिक्ट की है और ऑल इंडिया रैंक से बच्चों आप जानते हैं कि 15% सीट्स में आपको कॉलेज मिलता है। बाकी स्टेट कोटे में 85% सीट होती है और हर स्टेट में ये रैंक वेरी करती है कि किस रैंक पे कॉलेज मिलेगा, किसी स्टेट में ऊपर पे, किसी स्टेट में नीचे की रैंक पे मिल जाता है। तो बच्चों एक छोटा सा प्रेडिक्शन था आपके लिए।
फिर से बता दें, ये प्रेडिक्शन है, ये रियलिटी नहीं है। ये बिल्कुल वैसे ही है जैसे हर इलेक्शन के बाद न्यूज़ चैनल वाले अपना प्रेडिक्शन देते हैं कि किस सरकार, किस पार्टी को कितनी सीट मिलेगी, ठीक बिल्कुल उसी तरह का प्रेडिक्शन है। कभी वो सही भी होता है, कभी गलत भी होता है, लेकिन दोनों में कुछ न कुछ वेरिएशन होता है। तो मैंने जो ये प्रेडिक्शन किया है इसमें प्लस माइनस ज़्यादा से ज़्यादा 5 नंबर का डिफरेंस है, लेकिन एक प्रेडिक्शन बिल्कुल याद रखिएगा, कट ऑफ लो जाएगा और कम से कम 10 से 12 नंबर का डिफरेंस मिलेगा। आप अपने स्टेट में देख सकते हैं कि कितने नंबर पे कॉलेज मिले था, उससे 10 से 12 नंबर कम करिए, क्योंकि फिजिक्स का पेपर लेंदी होना बहुत बड़ा फैक्टर था, फॉर्मेट चेंज होना बहुत बड़ा फैक्टर था। कुछ बच्चों ने ऐसा भी रिपोर्ट किया कि सर हम लोगों को कॉपी लेट मिली, आंसर की पहले ले ली गई। तो बच्चों ये तो कॉमन चीज़ है, हर साल होता है, जहां हुआ थोड़ी किस्मत खराब थी, उसमें कुछ नहीं किया जा सकता। तो प्यारे बच्चों ये प्रेडिक्शन है कि मेरिट लो जाएगी, कट ऑफ लो जाएगा, इसमें कोई दो राय नहीं है। हो सकता है आपकी आंसर किया जाए 1-2 दिन में, तब आप अपना रियल मार्क्स कैलकुलेट कर पाएंगे। अभी आपका भी प्रेडिक्शन है, हमारा भी प्रेडिक्शन है, आगे हम लोग देखते हैं क्या होता है। तो thank you so much बच्चों for watching the video. Be positive. इस प्रेडिक्शन को देख के आपको निराश नहीं होना है और बहुत ज्यादा खुश भी नहीं होना है। आप सबके फोन थे इसलिए हमने ये प्रेडिक्शन किया। Thank you so much and all the best प्यारे बच्चों for your future life. Thank you so much.